नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। जैसे कि दोस्तों आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं, सीएम योगी ने दिए कड़े आदेश। राशन कार्ड के दोस्तों यहाँ पर नए नियम लागू कर दिए गए हैं। जिनके घर में यह सामान पाया जाएगा उनका राशन कार्ड दोस्तों रद्द कर दिया जाएगा और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई भी यहाँ पर की जाएगी। दोस्तों अगर आप भी उत्तर प्रदेश राज्य में रहते हैं और आपका राशन कार्ड बना हुआ है, APL, bpl, अंत्योदय, आपका कोई सा भी राशन कार्ड हो सकता है। अगर आपका राशन कार्ड बना हुआ है और आप राशन प्राप्त कर रहे हैं तो आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों आपके लिए जानना बहुत ही आवश्यक है। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने जो राशन कार्ड को लेकर नए नियम बनाए हैं, अगर आप उन्हें जान लेते हैं फिर आपको पता चल जाएगा कि आप राशन कार्ड के अपात्र श्रेणी में रखे गए हैं या फिर आप पात्र श्रेणी में रखे गए हैं। अगर दोस्तों आप पात्र श्रेणी में रखे गए हैं तो आपका राशन कार्ड रद्द नहीं होगा और अगर आप अपात्र श्रेणी में रखे गए हैं तो आपका राशन कार्ड रद्द कर दिया जाएगा। आज की यह संपूर्ण जानकारी आप इस वीडियो में जान पाएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको यहाँ पर राशन कार्ड को लेकर क्या नए नियम बनाए हैं उसके बारे में जानकारी दे देते हैं। सीएम योगी के आदेश के बाद जिला प्रशासन की तरफ से इस संबंध में अधिकारियों के माध्यम से हर गांव में जानकारी दी जा रही है। सरकार का कहना है कि अपात्र लोगों के फ्री राशन योजना का लाभ उठाने के उठाने से आम गरीब परिवारों को योजना से वंचित रहना पड़ रहा है, उन्हें लाभ नहीं मिल पा रहा है। सरकार की ओर से लोगों को चेतावनी दी जा रही है कि अपात्र अगर अपात्र के पास राशन कार्ड है तो उसे जल्द से जल्द सरेंडर करा दें। ऐसा नहीं कराने पर उनके खिलाफ कड़ी कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। राशन कार्ड को लेकर निर्देश जारी करते हुए सीएम योगी ने अधिकारी से कहा है कि राज्य के सभी जिले में कम से कम तीन स्तर की जांच की जाए। जांच के बाद अपात्र लोगों के राशन कार्ड निरस्त कर दिए जाएं। अगर किसी भी ज़रूरतमंद का राशन कार्ड निरस्त होता है तो इसके जिम्मेदार अधिकारी को ठहराया जाएगा। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि सभी ज़रूरतमंद को मापदंड के मुताबिक राशन मिलना चाहिए।
जिनके घर में यह सामान है, यह व्यक्ति अपात्र माने गए हैं, इनका राशन कार्ड निरस्त कर दिया जाएगा या फिर वे अपना राशन कार्ड स्वयं ही डीएसओ ऑफिस या तहसील में जाकर अपना राशन कार्ड दोस्तों सरेंडर करा दे। अगर आप दोस्तों यह काम नहीं करते हैं तो आपका राशन कार्ड सरेंडर कर दिया जाएगा और आपके खिलाफ सख्त कार्रवाई भी की जा सकती है। उत्तर प्रदेश सरकार ने राशन कार्ड को लेकर क्या नियम बनाए हैं उनके बारे में जान लेते हैं। जिनका परिवार इनकम टैक्स देता है, परिवार में चार पहिया वाहन जैसे कि कार से लेकर ट्रैक्टर तक शामिल हैं। खेती किसान के लिए प्रयोग में दोस्तों प्रयोग में लाए जाने वाले हार्वेस्टर हो या फिर घर में दोस्तों यहाँ पर एयर कंडीशनर जिसे दोस्तों एसी भी कहा जाता है, घर में पाँच किलोवाट या अधिक दोस्तों जनरेटर यहाँ पर सेट है आपके पास, परिवार में किसी के नाम से दोस्तों पाँच एकड़ से अधिक सिंचित भूमि यहाँ पर पाई जाती है। परिवार में एक से अधिक शस्त्र लाइसेंस पाए जाते हैं या फिर कोई भी शस्त्र लाइसेंस पाया जाता है एक भी, तो दोस्तों उनका राशन कार्ड भी यहाँ पर निरस्त कर दिया जाएगा। सरकारी लाभ जैसे कि पेंशन भोगी है, कोई व्यक्ति रिटायर हो जाता है और वह भी पेंशन प्राप्त कर रहे हैं तो दोस्तों वह भी यहाँ पर अपात्र माने गए हैं। संविदा की नौकरी शहरी या ग्रामीण क्षेत्र में सौ वर्ग मीटर, दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, शहरी या ग्रामीण क्षेत्र में सौ वर्ग मीटर में बना पक्का मकान नहीं होना चाहिए। अस्सी वर्ग मीटर के व्यावसायिक स्थान वाले राशन कार्ड के लिए पात्र होंगे। शहरी क्षेत्र के परिवार की दोस्तों तीन लाख से अधिक वार्षिक आय वाले भी अपात्र यहाँ पर माने गए हैं। दोस्तों ये तो हमने यहाँ पर जो सरकार के नियम बनाए हैं राशन कार्ड को लेकर, हमने नियम बता आपको बता दिए हैं। अब आप समझ ही जा चुके हैं। अगर आपके घर में यह सभी सामान पाया जाता है, शस्त्र लाइसेंस पाए जाते हैं या फिर सौ वर्ग मीटर में बना हुआ पक्का मकान पाया जाता है, अस्सी वर्ग मीटर में व्यावसायिक स्थान वाले दोस्तों आपके यहाँ पर जो कार्ड हैं वह निरस्त कर दिए जाएंगे। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवाल का जवाब दे दिया जाएगा। यदि दोस्तों आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।